कहा जाता है कि दो साथ देने का वचन तो मैं विराजूं बाम में। लड़की कहती है, लड़की के तरफ से सात वाक्य होते हैं, ठीक है, और वर के तरफ से पांच वाक्य होते हैं। तो पांचों में भेद क्या है? सात वाक्य लक्ष्मी के लिए और पांच वाक्य वर के लिए। क्यों ऐसा हुआ? ऐसा तो नहीं होना चाहिए, होना चाहिए बराबर। हर जगह कहा जाता है कि हम दोनों जो है सहभागी बनेंगे हर चीज़ों का, बराबर बराबरी होना चाहिए। फिर भी दो पक्ष ज़्यादा क्यों? तो दो पक्ष ज़्यादा इसलिए कि लक्ष्मी सर्वदा ऊंची स्थान है, ठीक है। कोई भी शिव गौरी विवाहे या या श्री रामे नृपात्मजे, ऐसा समय था कि जिस समय शिव के भी विवाह के समय में और श्री राम भगवान राम के भी समय में लक्ष्मी की आवश्यकता हुई थी, ठीक है। समुद्र मंथन के समय जो लक्ष्मी प्रकट हुई वही सारे संसार में जो है सभी के पास वितरित हैं। आठ प्रकार की श्री लक्ष्मी वर लक्ष्मी प्रसन्ना भव सर्वदा वारांकुशौमा समभीति पुष्टाम, इसके रूप में सभी लोगों के पास प्राप्त हुई। प्रथम वाक्य लड़की क्या कहती है, आप लोग ध्यानपूर्वक सुनेंगे। लब्धोसित्वं मया भर्तः पुण्यैश्च विविधैः कृतैः। हमने जो आपको प्राप्त किया है, नाना प्रकार का पूजन किया, कात्यायनी पूजन किया, बाबा भोलेनाथ को हमने मनाया, तब आप मुझे विष्णु के रूप में प्राप्त हुए हैं। उसके बाद किसका किसका हमने पूजन किया? तो देवी संपूजता नित्यम वंदनीयोषि में सदा। हमने देवताओं का पूजन करने के वजह से हमने आपको प्राप्त किया है, उसलिए आप मेरे लिए वंदनीय हैं। वंदनीय अर्थात पूजनीय हैं, ठीक है, क्योंकि आप विष्णु के रूप में हैं। सुख दुखानि कर्माणि गृहस्थस्य भवन्ति ही। हम दोनों के जीवन में सुख और दुख दोनों आते रहेंगे। ऐसा नहीं कि सुख में हम लोग साथ में रहेंगे और दुख जब होगा तो आप राधे राधे और कहीं और हम और कहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि कर्माणि गृहस्थस्य भवन्ति ही। हम लोग गृहस्थ आश्रम में जब रहेंगे तो सुख दुख दोनों को उसी प्रकार से समन्वय करना होगा, बराबर भाग में बांट करके हम लोग को सह लेना होगा। जैसे कि धान के लावा को आग में भरसाए में डाला जाता है, ठीक है, डालने के बाद भी धान का जो छिलका होता है वो लावा को छोड़ता नहीं है। ध्यान दीजिए, लावा को छोड़ता नहीं है। इसका प्रथम वाक्य। दूसरा वाक्य क्या है?
कि धान जैसे लावा के नैसर्गिक गुण को नहीं छोड़ता है, उसी तरह से तुम अभी ठीक हो, बाद में हम भी वयोवृद्ध हो जाएंगे और तुम भी वयोवृद्ध हो जाओगी। ऐसा नहीं कि केस जब सफ़ेद हो जाएगा तो उस समय हम तुम्हें छोड़ दें, ठीक है। ये समुन्नति का प्रतीक है लावा। लावा जैसे होता है कि धान का वृक्ष, धान कहीं और बोया जाता है, ठीक है, बीज डाला जाता है, उसको उखाड़ करके कहीं और जा करके धान के रूप में रोपा जाता है। वही कार्य दाता करता है। दाता किसे बोलते हैं? तो दाता बोलते हैं लड़की के पिता को। लड़के के पिता से महान होता है लड़की का पिता दाता। महान होने के बावजूद भी जाता है लड़के वाले के यहाँ और दस बार दंड प्रणाम करके और मुँह मांगा धन दे करके जो है और प्रसन्न करता है, जो कि अपने समाज में ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर भी लोकाचारी में चल रहा है, ये चीज़ नहीं होना चाहिए। तो ये समुन्नति है कि जैसे धान के बीज को कहीं और डाला जाता है और वहाँ से उखाड़ करके कहीं और रोपा जाता है, तब जो है वह फल देता है। उसी तरह से लड़की का कन्यादान लड़की के पिता करते हैं कि अब हमारे यहाँ पली पढ़ी लिखी सयानी हो गई, अब मैं तुम्हें देता हूँ, आप जो है वंश का संवर्धन करें, वृद्धि करें। यह प्रथम वाक्य है, ठीक है। बोलेंगे तो घंटों बीत जाएगा, मगर उतना समय नहीं है, समय अभाव है, ठीक है। सुख दुखानि कर्माणि गृहस्थस्य भवन्ति सौम्ये। सौम्य मतलब बराबर, हम दोनों मिल करके बराबर का सहभागी बनेंगे। सदैवत्वम कन्या एक मिशे वदेत। अभी कन्या करे कि केवल मैं प्रथम वाक्य बोला हूं, अभी छह बाकी हैं। दूसरा वाक्य लड़की क्या कहती है कि वापी कूप तड़ागानी यज्ञ यात्रा महोत्सवान। बावली कूप इत्यादि पहले खोदे जाते थे, ठीक है, क्योंकि पहले इतना बोरिंग का सिस्टम नहीं था, उसी से हम लोगों का जल इत्यादि का व्यवस्था हुआ करता था। तो उसलिए कोई भी धर्म कार्य में बिना पत्नी कथम धर्म आश्रमाणाम प्रवर्तते, बिना पत्नी का कोई भी धर्म नहीं किया जाता है। उसलिए नारंभेद अनुज्ञापी, मेरे बिना आप अकेले नहीं करेंगे। यदि बात मानते हैं तब तो ठीक है, अभी कोई बात नहीं बिगड़ी है, ठीक है। तो यहाँ कहा जाता है कि मौनम स्वीकार लक्षणम, लड़का यदि चुपचाप है तो इसका मतलब सब कुछ सब बात मान रहा है, ठीक है, वर मान रहा है, ऐसा समाज मानता है, समाज कहता है, ठीक है।
एक्चुअल में ऐसा है नहीं ना।
आए नहीं, एक्चुअल में है, तभी तो ये saat vachan में बांधा जा रहा है आप लोगों को, ठीक है।
एक्चुअल में तो ऐसा है नहीं।
तो
लड़का होता है वर बोला बताइए बताइए।
ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा कि किसी भी धर्म कर्म में बिना पत्नी का कोई कार्य आपको नहीं करना होगा। ठीक है, ये लड़की का द्वितीय वाक्य है। धर्म कर्म अर्थात विदेश गमन भी, यदि आप विदेश गमन गए तो ऐसा नहीं कि हम यहाँ हैं और आप जो है वहाँ द्वितीय व्यवस्था बना करके आनंद का सहानुभूति करें। ये आदेश करता है, ठीक है, कि ऐसा नहीं होना चाहिए। हम दोनों बराबर के सहभागी हैं, जितना आप वहाँ कष्ट झेलेंगे उतना ही मैं यहाँ से कष्ट झेलूंगी। ठीक है। तृतीय वाक्य, व्रतोद्यापन दानानि स्त्रीणाम भावा स्वभावजाः। स्त्रियों का नैसर्गिक लक्षण है क्या? व्रत करना, बैठाना, व्रत का उद्यापन करना, और बहुत सारे कार्य हैं जिसमें कि हम लोग कभी-कभी ऐसा होता है कि बिना बुलाए अपने पड़ोस इत्यादि में, मान लीजिए कहीं आप न रहे तो उस समय हम चले जाएंगे, तो कृत भंगे भंगो नते कार्य, आप उस कार्य में मुझे किसी प्रकार का व्यवधान नहीं पहुंचाएंगे। ठीक है। स्त्रीणाम राज्यस तथा वदेत, ये कन्या का तृतीय वाक्य है कि धर्म कर्म में यदि हम कभी मान लीजिए आप कहीं बाहर गए हों, आपका मोबाइल न काम कर रहा हो, तो उस समय मान लीजिए पिताजी भी नहीं हैं, ससुर जी, सास भी नहीं हो, तो उस समय यदि हम चले जाएं अगल बगल तो आप आएंगे तो मुझे प्रताड़ित नहीं करेंगे। यदि मानते हैं तब तो ठीक है, अभी कुछ बिगड़ा नहीं है। ठीक है, तो मौनम स्वीकार लक्षणम। चतुर्थ वाक्य क्या है? आपका भी कुछ ऐसा ही पद आएगा, ध्यान देंगे, अभी विचलित नहीं होंगे। ठीक है, आपका इनसे भी कठिन पद आएगा। स्वकर्मणार्जितम वित्तम पशु धान्य धनागमम, जो भी वस्तु आप खरीदेंगे, जो भी कमाएंगे, जितना सैलरी मिलता है, ठीक है, उसे करेंगे क्या? तो ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये शास्त्र कह रहा है। ठीक है, सर्वम निवेदयन मह्यम, सब कुछ ला करके मुझे देंगे। चत्वारीति तथा वदेत।
सब कुछ तो नहीं दे सकता ना।
हैं?
अब सैलरी सारी तो सैलरी नहीं दे सकता ना इसको।
नहीं नहीं, अब ध्यान दीजिए कैसे देना है, देने का भी सिस्टम है। यदि आप देते हैं और उस कार्य के अवस्था अनुसार अगर ये खर्च करती हैं तो कोई बात नहीं, देने में क्या है हर्ज।
नहीं वो तो मैं भी कर सकता हूँ।
देखिए जो जो मालिक मालिक जो है, ठीक है, मालिक यदि चतुर हो और थोड़ा सा धन ऐंठने वाला हो, उसको मालिक बना दीजिए, सारा उसका व्यवस्था भूल जाएगा। ठीक है, तो ये विवाह शास्त्र कहता है, विवाह पद्धति। ठीक है, कि सर्वम निवेदयन मह्यम, जो भी वस्तु आप खरीदेंगे, इसको छोड़ दीजिए। किसी वस्तु को आपने खरीदा, खरीदने के बाद आपने तो खरीद लिया, मगर जब बेचना होगा तो उसमें मेरी सहमति जरूरी है, न कि आप खरीदते समय खरीद लिए और जब बेचना हुआ तो आप अकेले जो है उसको शेयर कर दें, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, पंचम वाक्य, गजास्वादि पशूनां च हेयोपादेन कारणात् अनापृच्छामि कर्तव्यम पंचम पश्विति तदवदेत। कोई भी गाड़ी, घोड़ा, भूमि, मकान, वाहन इत्यादि कोई भी वस्तु यदि खरीदेंगे तो उसे खरीदते समय मुझसे आज्ञा लेने की आवश्यकता नहीं है, मगर जब उसे हटाना होगा तो उस समय बिना मेरे आज्ञा का नहीं होना चाहिए। क्यों ऐसा? इसलिए कि लक्ष्मी होती है और जो भी आपने खरीद करके लाया है वह उसमें धनोपार्जन हुआ है, ठीक है, धन लगा है, तो उस धन को खरीदे हुए धन को जब भी बेचा जाता है तो उसका धन कम मिलता है। ध्यान दिए होंगे, कोई भी वस्तु जितने में खरीद कर लाएंगे उतना उसका पैसा नहीं मिलेगा, उसलिए उसमें मेरा मत लेना जरूरी है। हो सकता है कि उसके जगह पे कोई और मैं आपको उपाय बता दूं, उसलिए इनका आज्ञा लेना जरूरी है। छठा वाक्य क्या है? भूषणानि विचित्राणि रत्न धातु मयानि च। आपने जो भी वस्तु इस मंडप में चढ़ाया है, वस्त्र, गहना और भी जो भी वस्तु चढ़ाए हैं, तो ये बिना मेरे पूछे ऐसा नहीं, दद्यान्य प्रतिगृहीणा तो षडरीतावपि संबदेत। आपको कोई यदि इमरजेंसी पड़े तो ऐसा नहीं कि उठा करके सारा गहना ले जाकर बेच दीजिए और फिर कहिए कि अरे यार ऐसा आवश्यकता आ गया था हमने बेच दिया। उस समय आपको पूछना होगा कि ऐसा ऐसा आवश्यकता है, हम लोग धर्म संकट में पड़े हुए हैं, तो क्या इसको बेच दूं? तो पत्नी का कर्तव्य बनता है कि पति जब भी धर्म संकट में पड़े तो उसके उस कष्ट में पूर्ण रूप से सहभागी बने। पूर्ण, आपको केवल आधा बनना है मगर इसको पूर्ण सहभागी बनना है, ठीक है। आपके पैर में जब दर्द होंगे तो ये सेवा करेगी, मगर इनके पैर में जब दर्द होगा तो आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। नहीं सुनिए, इसलिए मैं बता रहा हूं कि आप नहीं कर सकते हैं इसलिए कि हम जो है पुरुष समझते हैं कि हम लोग बहुत उत्तम हैं, जो कि ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा नहीं है।
नहीं ऐसा ऐसा नहीं एग्री हूँ।
आपके सर में दर्द हो तो आपको जब ये सहलाने के लिए तैयार हों तो इनके भी सर में दर्द हो, घर में यदि कोई महिला नहीं है तो आप सेवा कर सकते हैं, ठीक है। उसी लिए कहा जाता है कि रथ जिंदगी का एक पहिए से कभी चलता नहीं। कोई भी रथ जब भी चलेगा तो दो पहिए से चलेगा, एक पहिए से नहीं चलेगा, ठीक है। तो उसी लिए दो साथ देने का वचन तो मैं बिराजूं बाम में। लड़की कहती है कि अभी मैं देखिए कहाँ बैठा हूँ, दाहिने बैठा हूँ, कहाँ? आपके दक्षिण भाग में। मैं वाम भाग में तभी जाऊंगा, जाऊंगी जबकि आप सातों वचन मान लेंगे।
तभी हम उसे सहर्ष स्वीकार करेंगे आपको विष्णु के रूप में। सप्तम वाक्य क्या है? गीतवातिद्र्य मांगल्यम बंधूनांच गृहे सदा। कभी कभी ऐसा भी परिस्थिति होता है वो पार्वती जी के तरह कि मायके में कोई शादी पड़ा हो और उस समय आपका मूड जो है बिल्कुल वो हो जाए कि नहीं जाना है, अरे यार लाख पचास हज़ार रुपया खर्चा होगा, तो इसको न सोचते हुए प्रेम पूर्वक सारा व्यवस्था करके और आपको सांगो पांग हो सके तो आप भी चले जाइए साथ में। इसमें लिखा हुआ है गीतवातिद्र मांगल्यम बंधु नाम च गृहे सदा अनाहुता गमिष्यामि।
बिना इनविटेशन के बिना इनविटेशन के।
य, आ? नहीं नहीं, वो तो मिलेगा ना, वो तो बिना कार्ड का। अच्छा, उसमें भी ससुराल पक्ष ऐसा होता है कि वो जनक के समान होते हैं, तो वहाँ जाने में कोई दोष नहीं है, ठीक है।
मतलब बिना बुलाए ऐसे ही।
अरे ससुराल में इतना प्रेम परस्पर प्यार होता है ना कि उसमें तो जब आप जाएंगे तब जो है आपको वो सारे वस्तु उपलब्ध होंगे, ठीक है।
नहीं वैसे बिना बुलाए तो नहीं जाना चाहिए कहीं।
नहीं, अनाहुता गमिष्यामि इसमें कह रहा है, देखिए अनाहुता गमिष्यामि, यदि मैं बिन बुलाए भी चली जाऊं। अब इसका अर्थ देखिए, आपको पढ़ के सुना देता हूं। भाई बंधु के घर जब मांगलिक विवाह जनेऊ कार्य पड़ेगा और गाना बजाना होगा तब मैं बिना बुलाए ही चली जाया करूंगी, लेकिन आप हमें अपमानित न करेंगे। यह मेरा सातवां वाक्य है। इस प्रकार मैं आपसे सात बातों के लिए प्रतिज्ञा करती हूँ। देखिए हिंदी भी हमने पढ़ लिया कभी,
ये है पंडित जी कि इनविटेशन की जरूरत नहीं है आपको, समझ गए?
देखिए जानते हैं, इसलिए हमने हिंदी पढ़ दिया कि हो सकता है कि कुछ लोग सोचें सोचें कि पंडित जी संस्कृत को कहीं और तो घुमा कर नहीं बोल रहे हैं, ठीक है। तो इसको मानना होगा सप्तम वाक्य। तो यही कहा जाता है हमारे धर्मशास्त्र में कि मौनम स्वीकार लक्षणम। कोई बंदा अगर कुछ गलती किया हुआ और आप बोलते जा रहे हैं चुपचाप है, तो बस जान लीजिए कि हाँ स्वीकार कर रहा है। अकर नहीं तो डर नहीं, जो नहीं किया रहेगा वहीं चंप जाएगा, ठीक है। ये सात वाक्य लड़की के थे। अब पांच वाक्य आपके हैं, इनसे भी डेंजर, ठीक है। अब इनको संभलना होगा। प्रथम वाक्य आपके क्या है? क्रीड़ा शरीर संस्कार समाजोत्सव दर्शनम हास्यम परगृहे जानम त्यजेत प्रोषित भर्तृका। आप जो है हंसी मजाक और समाज में उठना बैठना सब कुछ करो। कब तक? जब तक मैं रहूं। यदि मैं न रहूं तो आपको इन सारी बातों से मुख मोड़ लेना होगा। यह मेरा प्रथम वाक्य है वर के पक्ष से, यह आपका प्रथम वाक्य है, ठीक है। तो ये भी मौन है, कुछ नहीं बोल रही हैं, ऐसा तो कह नहीं रही कि नहीं मैं नहीं मानूंगी, ठीक है।
नहीं नहीं जरूरी नहीं है कि मैं कोई नहीं
ठीक है, तो ये प्रथम वाक्य है आपके तरफ से। द्वितीय वाक्य क्या है? विष्णु वैश्वानर साक्षी नरः साक्षी ब्राह्मण ज्ञाति बांधवाः। विष्णु के रूप में कलश, वैश्वानर के रूप में अग्नि, ठीक है, और साक्षी कौन कौन है? ब्राह्मण। ऐसे दोनों पक्ष के रहते हैं मगर आज काम चल रहा है किसी तरह, ठीक है। ब्राह्मण और ज्ञाति बांधवाः, ये जितने बंधु बांधव बैठे हुए हैं, और कुछ लोग तो लेकर के टपक नारायण हो गए, ठीक है। तो जो लोग बचे हुए हैं इन लोगों के साथ पंचमम ध्रुव मालोक्य, ध्रुव जो ऊपर ध्रुव तारा दिखाई देता है उसका आप दोनों लोग स्मरण कर लेंगे। साक्षी त्वम ममागतः, हम लोगों के सामने ये पांचों साक्षी हैं कि पांचों के सामने हम लोगों ने वचनबद्ध हुआ है इन बातों को मानने के लिए। अब वहाँ ये नहीं चलेगा कि हमने तो सुना नहीं था सात वाक्य, तो पांच वाक्य हमने भी नहीं सुना था, ठीक है, ऐसा अब नहीं होगा, क्योंकि ये भी देखिए बहुत बड़ा प्रमाण है। राधे राधे, ठीक है। तब चित्तम मम चित्तम वाचा वाचम न लोपयत, यह तृतीय वाक्य है। क्या है? तुम्हारा चित्त और मेरा चित्त दोनों का बिल्कुल बराबर होना चाहिए। वाचा वाचम न लोपयत, ऐसा नहीं कि आप कहें कि हमको जम्मू जाना हो तो ये कहें कि नहीं हम काशी जाएंगे घूमने, ठीक है, ये नहीं होना चाहिए। आप ये शब्द बोल रहे हैं कि यदि हमारी सह मतलब सहभागी बढ़ेगी कि हम लोग मुंबई चलें तो मुंबई ही इनको जाना होगा।
ऐसा भी नहीं है।
नहीं, ऐसा है, क्योंकि आपका यदि इच्छा बने कि हम लोग चलें आज घूमने के लिए जो है हरिद्वार, तब उसमें ये ना कहें कि नहीं हरिद्वार हम नहीं जाएंगे, वहाँ तो बस धर्म नगरी है, हम जाएंगे जो है कुतुब मीनार घूमने, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप जहाँ कहेंगे वहाँ हम जाने के लिए तैयार हैं, ऐसा होना आवश्यक है। नहीं तो आप भी कह रहे हैं कि अभी कोई बात देखो भाई नहीं बिगड़ा है, ठीक है, अभी कोई बात बहुत ज़्यादा बिगड़ा नहीं है। सर्वदा देयम हृदयस्थम वरानने, तभी मैं आपको, लड़की को आप कह रहे हैं, ठीक है, कन्या को, कि मैं आपको हृदय में बसाऊंगा। कब? जबकि मेरे चित्त के अनुसार आप काम करोगी, मैं जो कहूँ उसको करना होगा, ठीक है। ये आपका तृतीय वाक्य है। अब सोचिए कितना बड़ा वाक्य है कि मैं जो कहूँ उसे आपको मानना होगा, करना होगा।
इसमें कुछ चेंज की थोड़ी जरूरत लग रही है मुझे।
हैं?
इसमें जैसे कि अगर मैं बोलूँ उसको कुएं में कूदने के लिए तो
जैसे नहीं, अब यही तो विवेक कहता है। बुद्धि किस लिए है, सरस्वती है किस लिए, पढ़ा लिखा आदमी किस लिए है। आदमी जानता नहीं कि कुआं में कूदने से क्या होगा, सबको पता है।
इस टाइम वो बोल सकते मैं नहीं कूदूँगी।
नहीं, वो वो तो धर्म संकट उस समय निर्णय करेगा, ठीक है।
सब चीज़ का समाधान यहीं कर लीजिए।
धर्म संकट का उस समय जो निर्णय हो जाएगा, ठीक है। वैसा आप नहीं बोलेंगे क्योंकि आप विष्णु के रूप में हैं और आपने साथ साथ हस्तक ग्रहण किया है,
नहीं बोलूँगा तो नहीं, मैं ऐसे ही पूछ रहा हूँ।
बस। तो उसीलिए हमने कहा कि उस समय धर्म संकट में आपत्ति काले मर्यादा नास्ति, यदि वैसी आपत्ति आएगी तो उस समय मर्यादा का पर्दा हट जाएगा सीताराम, ठीक है।
तो वचन टूट जाएगा।
हाँ, नहीं टूटेगा नहीं, आपत्ति काले मर्यादा नास्ति, ये धर्मशास्त्र का जो है प्रथम वाक्य है, ठीक है। अब चतुर्थ वाक्य क्या है वर के पक्ष से? मम तुष्टिश्च कर्तव्या बंधूनाम च भक्ति आदरात। मेरे तुष्टिजन्य आपको काम करना होगा। कैसे? तो केवल हमारी सेवा ही सेवा नहीं मानी जाएगी। हमारे माता का, पिता का, भाई का, बंधु बांधव, ऐसा नहीं कि हमें प्रेम से ले आओ गिलास का पानी और को ऐसे लेके टार दो, ऐसा नहीं होना चाहिए। जितना प्रेम हमारे साथ, ठीक है, परस्पर, उतना ही अन्य बंधुओं के साथ भी ये भक्ति तुम्हें दिखाना होगा। ममाज्ञा परिपाल्येषा, ये मेरे आज्ञा का यदि पालन करती हो तब मैं पतिव्रत परायणे, मैं पतिव्रत पूर्ण रूप से निभाने के लिए तैयार हूं, ठीक है। चतुर्थ वाक्य। पंचम वाक्य क्या है? बिना पत्नीम कथम धर्म आश्रमाणाम प्रवर्तते। आप कह रहे हैं कि बिना पत्नी का कोई भी दुनिया का धर्म कर्म सुकर्म भी पत्नी बिना फलता नहीं। दो साथ देने का वचन तो मैं विराजूं बाम में, ठीक है। यदि आप मेरे पत्नी भाग में आ रही हो तो इसको बिल्कुल पूर्ण रूप से समझना होगा।